अब replicaset को हमने यूज़ करके पोड कैसे क्रिएट करना है उसकी एग्जांपल देखते हैं, डेमो देखते हैं। तो हम अपने क्लाउड पे चले जाते हैं, वहाँ पे शेल पे चले जाते हैं। तो मैं चेक कर लेता हूँ कि किस डायरेक्टरी में है। तो हम k8 ls command से पहले चेक कर लीजिए, क्योंकि जो हमने क्लोन की है वो डायरेक्टरी cd k8, इसके अंदर ls से देख लेते हैं। replicaset की हमारी जो YAML फाइल है वो rs डायरेक्टरी में है, cd। तो हम pwd से चेक कर लेते हैं कि हमारा पाथ क्या है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि ये वाली फाइल है, तो इसको चेक कर लेते हैं। तो अगेन हमारे पास क्या है, API version apps v1, replicaset, किस टाइप का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना चाहते हैं, उसका नाम क्या होगा, मेटा डाटा हमने web server hyphen R S रख दिया है। स्पेसिफिकेशन, कितने कितने चाहिए कॉपीज, रेप्लिकाज कितने चाहिए, तीन चाहिए भी। और किन को सेलेक्ट करना है, उन पोड को सेलेक्ट करना है जिनका मैच लेवल कर रहा हो, जिनका लेबल क्या हो, एप्स nginx वेब हो। तो उसके बाद हमने टेम्पलेट स्पेसिफाई कर दिया। टेम्पलेट कुछ नहीं है, पोड की डेफिनेशन है। तो उसको हमने जो पोड है उसके लेबल्स दिए हुए हैं, दो labels apps nginx N Y. That mean ये जो भी पोड क्रिएट होगा ये सिलेक्टर से बिल्कुल मैच खाता है, तो सिलेक्टर क्या करेगा, इस वैरायटी के तीन पोड्स क्रिएट कर देगा। तो कंटेनर्स की डेफिनेशन में हमने क्या कह दिया, Container का नाम वेब होगा और ये जो है इमेज कौन से यूज़ करेगा, nginx 1.16 एल्पाइन वाली यूज़ करेगा। अब इसको मैं क्लियर कर देता हूँ स्क्रीन को, फिर एक बार चेक कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं kubectl गेट पोड्स कुछ है तो नहीं, रन तो नहीं कर रहे, नहीं कर रहे। तो अब हम क्या करते हैं, kubectl create, क्रिएट की जगह आप अप्लाई भी यूज़ कर सकते हो। कई बार अप्लाई ज़्यादा रिकमेंडेड है तो हम कई बार देखेंगे कि अप्लाई को भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं kubectl get rs, then हम गेट पोड्स। तो गेट rs से क्या पता लगा, replicaset के बारे में पता लगा, कितने replicaset चल रहे हैं, replicaset डिजायर कितने हैं, तीन है, करंट कितने हैं, रेडी भी कितने हैं, सारा कुछ है। और उसको उसने अपने आप एक नाम दे दिया, web server R S replica set का नाम था, तो एक रैंडम स्ट्रिंग उन्होंने लगा दी है। तो ये एक पहला पोड हो गया, दूसरा, तीसरा पोड हो गया। अगर हमने डिटेल पे जाना है तो ये आपको दिखा रहा है कि ये वाला जो पोड है उसका ये आईपी है, इस पोड का ये वाला है, और ये वाला पोड इस सिस्टम पे चल रहा है। इसका मतलब ये इस नोड पे दो पोड चल रहे हैं और ये वाले नोड पे एक पोड चल रहा है। और ये आपको क्या बता रहा है, एड्रेसेस वगैरह बता रहा है। और क्या चेक कर सकते हैं, लेबल्स शो, ये लेबल शो कर रहा है कि ये हमारा ये पोड है, रेडी है, रनिंग है, रीस्टार्ट कोई हुआ है इसके अंदर नहीं। लेबल्स हमने दो लेबल्स दे रखे थे, apps equal to nginx environment, वो भी हमें उसने बता दिया है। और हम क्या देखना चाहते हैं, डिस्क्राइब कमांड भी चला के देख सकते हैं, kubectl describe rs, क्या नाम है उसका, वेब सर्वर rs। तो यहाँ पे हमें वो शो कर रहा है कि भाई ये web server name space default selector ये वाला है, रेप्लिकास तीन है, रनिंग तीन है, port टेम्पलेट में लेबल्स ये स्पेसिफाई करिए, Container की इमेज क्या है, तो ये सारा कुछ। तो ये सक्सेसफुल क्रिएट के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, क्रिएटेड पोर्ट, ये सारी बहुत ही यूज़फुल इंफॉर्मेशन दे रहा है। और थोड़ा सा इसको अगर हमने ग्राफिकली देखना हो तो क्या उसने क्रिएट किया है, ये हमारे पास फाइल थी, ये कमांड जो हमने अलग-अलग चला के देखी हैं। तो ये ग्राफिकली जो रिप्रेजेंटेशन है कि replicaset रेप्लिका थ्री है, तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया है, replicaset का नाम है web server R S, number of replica three है, सिलेक्टर क्या है, तो ये क्या करता है, तीन पोड क्रिएट कर देता है जो हमारी डेफिनेशन थी, जिसके लेबल क्या थे, apps nginx web environment development. तो इसको एक रैंडम उसने नाम दे दिया, क्योंकि डायग्राम हमने अलग ढंग से बनाई है तो हो सकता है वहाँ पे जो वो पोर्ट दिखा रहा है उसका नाम अलग हो। तो इसको भी एक एड्रेस मिल गया, इसको भी एक एड्रेस। ये एक रिप्रेजेंटेशन के लिए हमने एड्रेसेस वगैरह दिए हैं, एक्चुअल में नाम और आईपी एड्रेसेस क्या हो सकते हैं, डिफरेंट। तो ये डायग्रामेटिकली कि सबको कंट्रोल कौन करता है, ये replicaset कर रहा है। बाई चांस अगर ये टर्मिनेट हो गया तो क्या हो जाएगा, अपने आप इसकी जगह क्या हो जाएगा, एक और नई कॉपी बन जाएगी। तो ये replicaset हैं जिसको हम क्या कर सकते हैं, हाँ, मैनेज कर सकते हैं। अब अगली हम देखेंगे वीडियो में कि हमने अगर रेप्लिकास को इंक्रीज़ करना है तो कैसे करना है, ये भी देखेंगे कि अगर हमने एक पोड को डिलीट कर दिया तो क्या होगा। तो ये सारा कुछ हम अगली वीडियो में देखेंगे कि कैसे इसको मैनेज करना है।